नमस्कार मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं दी लल्लन टॉप खबर शुरू करने से पहले एक जरूरी सूचना हमारे संपादक सौरब दिवेदी निकल पड़े हैं यूपी के सफर पर उनको देखने सुनने के लिए पहुंचे हमारे नए चानल लल्लन टॉप यूपी पर जोहाना सिर्फ चुनावी माहौल का पता चलेगा बलकी देखने को मिलेंगे एक दम लल्लन टॉप ब्लॉक्स, लाइफ सेशन्स और भी बहुत कुछ तो तुरंद कर लीजे सबस्क्राइब और पूछिए क्या हाल है यूपी, लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अब बढ़ते हैं आज के किस्से की तरफ साल था 2013 और महीना था नवंबर का वेस्ट इंडीस की टीम दो टेस्ट और तीन वंडे के दौरे के लिए भारत आई हुई थी जी हाँ, वही दौरा जुसके बाद से स्टांस में से सचन सचन की आवाज फिर कभी सुनने को नहीं मिलने वाली थी वही दौरा जुसके बाद से एक इतिहासिक इंटरनाशनल करियर समाप्त होने वाला था क्रिकट के मास्टर ब्लास्टर सचन टेंडुल कर इंटरनाशनल क्रिकट को हमेशा के लिए अलविदा कहने वाले थे हर भारते क्रिकिट फान को वह दौरा अच्छे से याद होगा सचन का पिछ को चूमना, आखों में आसू होना और आखर में वो सचन की दिल छूने वाली स्पीच सब कुछ फान्स को याद होगा लेकिन आज बात उस करियर की नहीं करेंगे जो इस दौरे से समाप्त हुआ आज बात करेंगे एक ऐसे करियर की जो इस दौरे से शुरू हुआ एक ऐसे खिलाडी की जो अगर दो हफ़ते लेट हो जाता तो कभी सचन के साथ नहीं खेल पाता एक ऐसे खिलाडी की जो महस बिर्यानी के लिए बल्लेबाजों के छक्के छुड़वा देता था एक ऐसे गेंदबास की जिसके बड़े भाई की किड़नी में अगर पत्री ना होती तो शायद उसका बड़ा भाई आज भारत के लिए खेल रहा होता आज बात करेंगे भारत के लिए 350 से जादा विकेट लेने वाले गेंदबास मुहम्मद शमी की सिंपल आक्शन, तेज रफ्तार और सीम के तो क्या ही कहने गेंद की सीम इतनी सीधी की तीर भी शर्मा जाए मौर्डन क्रिकेट में शायद ही कोई ऐसा गेंदबास हो जो गेंद को इतनी सीधी सीम के साथ पेकता हो एकुरेसी ऐसी की जनाब की 355 इंटरनाशनल विकेट में से 102 विकेट क्लीन बोल्ड के रूप में आई है इससे शमी की एकुरेसी का अंदाजा लगाया जा सकता है बंगाल के लिए डिमेस्टिक क्रिकट खेलने वाले शमी उस माच में लोकल बॉई कहलाए यानि अपने होम ग्राउन पर माच खेल रहे थे लेकिन कैसे उत्तर प्रदेश के एक छोटे से शहर का लड़का जिसके पिता की स्पेर पार्ट्स की दुकान थी खेलते खेलते इडन गार्डन्स तक पहुँच गया आज महमद शमी के 31 जन दिन पर आपको बताएंगे की कैसे उनकी महनत और उनके पिता की लगन के चलते उन्होंने सहसपुर से टीम इंडिया तक का सफर पै किया उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले के छोटे से शहर सहसपुर से आने वाले मुहमद शमी को गेंद बाजी तो यूँ समझे अपने विरासत में मिली उनके पिता तौसीफ अली खुद एक तेज गेंद बास थे अच्छी खासी रफ्तार से गेंद करते थे लेकिन सुवधाओं के अभाव के चलते रह गए सहसपुर में ना कोई मैदान था ना कोई पिच्छ ना कोई क्रिकिट की सुवधाएं लेकिन नहीं चाहते थे जो उनके साथ हुआ उनके बेटे के साथ भी हो शमी के बड़े और छोटे दोनु भाई गेंद बासी करते थे बड़े भाई तो शमी से भी तेज थे लेकिन गुर्दे में पत्री होने के चलते उन्हें क्रिकिट से किनारा करना पड़ा पिता के साथ कारोबार में हाथ बटाने लगे लेकिन शमी के लिए उनके पिता चाहते थे कि वे अपने इस तेज गेंद बाजी के हुनर को लेकर आगे बढ़ें शमी के पिता ने कहा भी था मैंने उसमें रफतार के साथ गेंद बादवाद के कोच बढरुद्दिन सिद्धक्रण के पास ले गए शबी के पिता के अनाती था कि यूपी में कोई ट्राइल्स तक रह जाए बदरुद्दीन कुलकाता में कुछ लोगों को जानते थे तो हमने उसे वहां भेज दिया शमी को उनके पिता की क्रिकेट में रूची होने का बहुत पाइदा मिला जानते थे कि शमी में वो लगन है जो क्रिकेट के खेल में आगे बढ़ने के लिए सबसे जरूरी है वे ये भी जानते थे कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है और उन्होंने अपने 16 साल के बेटे को कुलकाता के लिए रवाना कर दिया कुलकाता की इडन गार्डन से एक किलोमेटर दूर था डलहौजी एथिलेटिक क्लब ये क्लब क्रिकेट के लिए नहीं पहचाना जाता था इस क्लब में एक प्राक्टिस पिछ थी आधी मिट्टी आधी सिमेंट से बनी मैदान के भार एक टेंट था शमी उस टेंट में रहते, खाते और उस प्राक्टिस पिच पर अपनी गेंबाजी का अभ्यास करते एक रोज डिलहॉजी अथलेटिक क्लब के सुमोन चक्रबर्ती ने टाउन हॉल क्लब के कोच देब्रता दास को फून लगाया दास ये भी के पूर्व असिस्टन सेक्रिटरी रह चुके थे, वैसे भी टाउन हॉल क्लब का क्रिकित में अच्छा नाम था सुमोन चक्रबर्ती ने दास को फून लगाया और कहा, जल्दी राजस्थान क्लब आईए, एक नया गेन बास दिखाना है, एक हीरा है, नहीं तो खो जाएगा दास क्लब पहुचे और उन्होंने खेलते हुए बच्चों को देखा, और जहरी की तरहां उस हीरे को पहचान दिया दास ने नाम पूछा, कहां से हो ये भी पूछा, फिर पूछा खेलना चाहोगे, शमी ने तुरंथ हां कर दिया दास बोले, तुम्हें साल के 75,000 मिलेंगे और दिन के 100 रुपए खाने के लिए शमी के पास रहने के लिए घर नहीं था, उन्होंने दास से ये बात कही तो दास ने उन्हें अपने घर में रहने की पमिशन दे दी यहां से शमी टाउन हॉल क्लब के लिए खेलने लगे, शमी का बिर्यानी के लिए प्यार अलगी लेवल का है उन्हें बिर्यानी इस कदर पसंदे कि वे टाउन हॉल की टीम से खेलते वक्त हर बड़े मैस से पहले बिर्यानी की फर्माइश करते थे और खा कर ही खेलते थे दास बताते हैं कि उन्हें जब भी शमी से विकेट चाहिए होती थी तो उस समय बिरियानी ही काम आती थी दास कहते हैं जब भी हमें विकेट चाहिए होती थी तो मैं कहता था शमी फार दे यार तो शमी तुरंट पूछते थे बिर्यानी मिलेगी और मैं बोलता था हाँ शमी फट से बोलता था अच्छा गेन दो और तुरंट हमें विकेट निकाल कर देता था दास बताते हैं कि ना उन्हें कभी पैसा चाहिए होता था ना ही कुछ और सुक सुविधाएं सिर्फ बिर्यानी और सोना दास की चत्र चाया में शमी ने बंगाल की अंडर 22 टीम तक का सफर तै कर लिया था तभी पूर्ख भारते कप्तान सौरफ गांगली की निगरानी में एक कैम्प लगा जहां गांगली की निजर शमी पर पड़ी शमी की गेंदबाजी ने वहाँ सब को प्रभावित किया जिसके बाद उनका बंगाल की रंची ट्रॉफी के लिए सेलेक्शन हो गया पिर क्या था शमी ने पीछे मुड कर नहीं देखा और डिमेस्टिक में बहतरीन प्रदर्शन लगातार करते गए अपने डिमेस्टिक के प्रदर्शन के दम पर उनका सेलेक्शन साल 2012 के वेस्ट इंडीज ए टूर के लिए हुआ वहाँ भी शमी ने अपनी गेंदबाजी से आग बरसाई शमी ने उस दौरे पर भारत की फ्लाट पिचो पर एक बहतरीन तेज गेंदबाजी का नमूना पेश किया इरन गार्डन्स में 10 और इंडौर में 11 विकेट चटकाए 6 जनवरी 2013 आखिर वो दिन आही गया जब सहस्पुर का लड़का पहली बार भारते टीम की जर्सी पहनने वाला था पागस्तान की टीम भारत आई हुई थी दो मैचों की टी-20 सीरीज एक-एक की बराबरी पर समाथ हो चुकी थी शमी उस सीरीज में अपनी जगा नहीं बना पाए थे वन डे सीरीज के पहले दो माचों में भी शमी को मौका नहीं मिला भारत दोनों माच हार गया था तीसरे माच में आखरकार धोणी ने शमी को खिलाने का फैस्ला किया भारत उस मैच को दस रन से जीता शमी ने विकेट भले ही एक ली लेकिन तेज गेंदबाजी की बहतरीन कलाका प्रदर्शन किया अपने 10 ओवरों में महज 25 रन दिये भारत ने 166 बना कर भी मैच को जीत लिया था साल के अंत में आते आते जब सचन के जाने की सबसे जादा चर्चा थी तो शमी की टीम में एंट्री हो गई 6 नवंबर 2013 को उन्होंने सचन के साथ भारत के लिए मैदान पर कदम रखा सचन की आखरी सीरीज में उन्होंने लाजवाब गेंद बाजी की जबकि सचन को विदाई देने वाले खिलाडियों के साथ वो भी मैदान पर मौजूद थे उसके बाद से शमी ने कभी भी पीछे मुड कर नहीं देखा शमी कुछी समय में भारत के लिए वंडे में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले दूसरे गेंद बाज बन गए डेब्यू के दो साल बाद ही वर्ल्ड कप भी खेल गए साल 2015 के वर्ल्ड कप में चोट लगे घुटने के साथ 17 विकेट चटका कर शमी ने अपनी काबलियत का लोहा पूरी दुनिया में मनवाया पछलकों सालों में शमी और भेतर गेंद बाज बने हैं आज शमी तीनों फॉर्मिट में भारत की गेंद बाजी के लिए एक एहम अंग है शमी भारत के ने 54 टेस्ट खेल कर 198 विकेट ले चुके हैं वहीं वन डे और टी ट्वेंटी में शमी 89 और 12 मैच खेल कर 148 और 12 विकेट चटका चुके हैं आपके लिए तमाम जानकारी लाएं हैं हमारे साथ ही प्रवीम जाते जाते आपको एक और सूचना दिये देते हैं दीललन टॉप पर शिक्षक दिवस यानि 5 सितंबर 11 बजे से शुरू होगी क्रिप्टो करनसी की क्लास यानि हमारी नई सीरीज एक नया पैसा तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे दीललन टॉप शुक्रिया कौन से सवाल का जवाब है यूपी कौन सी देंदारियों का हिसाब है यूपी बवाल, कमाल या फिर संख्या का भोकाल है यूपी किसी का हासिल तो किसी का मलाल है यूपी खुशहाल पदहाल या वहरहाल है यूपी बताओ तुम्हारा क्या हाल है यूपी